Welcome students, आज का टॉपिक है एस्केप VELOCITY। एस्केप VELOCITY का मतलब एक ऐसे एग्जांपल से समझा जा सकता है जो आप सभी स्टूडेंट जानते हैं। मान लीजिए आप ग्राउंड में खड़े हैं और ग्राउंड में आपने बॉल को उठा के वर्टिकली अपवर्ड थ्रो किया, तो आप क्या देखते हैं? जैसे आप ग्राउंड में उठा के बॉल को वर्टिकली अपवर्ड थ्रो करते हैं तो बॉल ऊपर जाती है, मैक्सिमम हाइट तक पहुंचती है और वापस से नीचे आके गिर जाती है। मतलब बॉल ऊपर गई, ऊपर पहुंची, वापस से नीचे गिर गई। पर अगर मान लीजिए कोई दूसरा पर्सन है जो आपसे थोड़ा ज्यादा पावरफुल है, वो बॉल को उठाएगा और थ्रो करेगा, तो उसकी बॉल कैसे जाएगी? बोले सर जाती जाएगी थोड़ी, आपके कंपैरिजन में वो बॉल ऊपर जाएगी और ऊपर जाने के बाद में वापस नीचे आके गिर जाएगी। पर सोचिए कभी ऐसा हो जाए कि आप थ्रो करें, बॉल ऊपर जाए और वापस लौट के ना आए, बॉल ऊपर जाए और वापस लौट के ना आए, तो क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा कि अर्थ के फील्ड से ये एस्केप कर गया है, अर्थ के फील्ड से ये बाहर निकल गया है, अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को ओवरकम कर गया है और बाहर निकल गया है। तो एस्केप VELOCITY का मीनिंग वही होता है। एस्केप VELOCITY मतलब क्या होता है? मिनिमम वो VELOCITY जिससे प्रोजेक्ट करने से कोई मिनिमम वो VELOCITY जिससे प्रोजेक्ट करने से कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को छोड़कर बाहर निकल जाता है और वापस लौटकर कभी भी नहीं आता है। कौन सी VELOCITY कहलाती है स्टूडेंट्स? एस्केप VELOCITY कहलाती है। सो हम कहते हैं minimum VELOCITY with which the body projected as to enable to just overcome the gravitational pull is called escape velocity. अब देखो, एक बाल्टी पानी भी आप उठाते हो तो आपको काम करना पड़ता है। आपने एक बाल्टी पानी उठाया, आपको काम करना पड़ा, बराबर है। अब क्या होगा, किसी ऑब्जेक्ट को जब आप ऊपर फेंकोगे तो आप किसके अगेंस्ट फेंकोगे? तो बोले अगेंस्ट द ग्रेविटी फेंकेंगे। कहां से? बोले सरफेस से। कहां तक ले जाना है? इनफाइनाइट तक ले जाना है। तो देखो वर्क डन निकालना पड़ेगा फ्रॉम are to infinity, और वर्क डन जब निकालोगे तो ये capital G capital M small M upon R आएगा। अब ये वो वर्क होगा जो हमें उसे एस्केप करवाने के लिए जरूरी होगा। अब यही वर्क अगर हम टोटल के टोटल काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में उसे दे पा रहे हैं, दे पा रहे हैं, तो ये देखिए कौन सा एक्सप्रेशन आया आपके पास में, ये एस्केप VELOCITY का एक्सप्रेशन आया। हम ये बोर्ड पे चल के सीखने वाले हैं कि एस्केप VELOCITY को डेंसिटी के टर्म में कैसे रिप्रेजेंट किया जाए, है ना, और एस्केप VELOCITY के डिफरेंट पॉइंट्स और कौन-कौन से मौजूद हैं। चलिए बोर्ड पे चलते हैं, पहले डेरिवेशन समझते हैं, उसके बाद में पूरा के पूरा हम और वर्किंग करेंगे। देखिए अभी हमने क्या बात की, हमने बात की कि ऑब्जेक्ट है, शुरुआत में कहां पे रखा हुआ है, एम मास का ऑब्जेक्ट है, कैपिटल एम, ठीक है। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हम इसे प्रोजेक्ट करें, किसी ऐसी स्पीड से प्रोजेक्ट करें जिससे कि अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को छोड़कर कहां चला जाए, बाहर चला जाए, यहां पर ऐसी जगह चला जाए जहां पर no gravitational field, gravitational field हो ही ना।
अब देखो आपको पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूं और अभी बता रहा हूं, आपको कोई ऑब्जेक्ट उठा के अगर ले जाना है, है ना, अगर कोई ऑब्जेक्ट आपको उठा के ले जाना है तो क्या होता है, उठा के जब ले जाना होता है तो आपको फोर्स लगाना होता है। आपको उठा के अगर ले जाना हो ऑब्जेक्ट को तो क्या लगाना पड़ता है, फोर्स लगाना पड़ता है, डिस्प्लेसमेंट करना पड़ता है, मतलब आपको वर्क करना पड़ता है। तो भाई कहां से, आर से, कहां पर, जहां पे कोई ग्रेविटेशनल फील्ड ना हो, मतलब हम ले जाना चाहेंगे आर से कहां पर, इंफिनिटी पर, आर से कहां पर, इंफिनिटी पर। तो चलिए पहले हम क्या करते हैं, मान लीजिए ये आर अर्थ के सेंटर से, मान लीजिए कोई हाइट एच होगी, एक्स डिस्टेंस पर कोई ऑब्जेक्ट को मैं उठा के ले गया। अब मुझे इसे और थोड़ा सा और ऊपर डिस्प्लेस करना है डीएक्स, तो मुझे जो वर्क करना पड़ेगा वो देखो कितना वर्क करना पड़ेगा, डीडब्ल्यू। जो भी मैं एक्सटर्नल फोर्स लगाऊंगा, जो कि मैं ऊपर की तरफ लगा रहा हूं, जो भी डिस्प्लेसमेंट हो रहा है और कॉस जीरो की हम बात करें तो एक्सटर्नल फोर्स जो भी मैं लगा रहा हूं, अब समझना, अगर मैं बहुत स्लोली ले जा रहा हूं ऑब्जेक्ट को, अगर मैं ऑब्जेक्ट को क्या ले जा रहा हूं, स्लोली ले जा रहा हूं, स्लोली अगर मैं ऑब्जेक्ट को ले जाता हूं तो देखो इस ऑब्जेक्ट पे लग रहा था एक तो फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स, और मैं लगाना चाह रहा हूं एक्सटर्नल फोर्स, समझना ध्यान से, एक तो ऑब्जेक्ट पे फोर्स लग रहा है ग्रेविटेशनल पुल, और मैं ले जाना चाहता हूं ऊपर की तरफ फोर्स लगा के। मेरा वर्ड सुनिएगा ध्यान से, जब मैं बात कर रहा हूं कि ऑब्जेक्ट को स्लोली ले जाया जाए, मतलब VELOCITY लगभग नियरली इक्वल टू जीरो हो, तो एक्सेलरेशन भी जीरो हो जाएगा और नेट फोर्स भी जीरो हो जाएगा। अच्छा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, इसका मीनिंग क्या होगा बच्चों? नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, इसका मीनिंग ये होगा, हम ये कह सकते हैं कि जितना फोर्स ऊपर की तरफ होगा उतना ही नीचे की तरफ होगा, मतलब जो मैग्नीट्यूड ग्रेविटेशनल फोर्स का होगा वही मैग्नीट्यूड किसके फोर्स का होगा, एक्सटर्नल फोर्स के होगा। तो हम कह पाएंगे G capital M small M, यहां से यहां तक का सेपरेशन एक्स स्क्वायर, ये डीएक्स, ये आ गया छोटा सा वर्क। अब ये छोटा सा वर्क मुझे कहां से कहां तक करवाना है, तो सिंपल सी बात है, मुझे सरफेस आर से इंफिनिटी तक करवाना है। G capital M small M upon x square into d x, ये आ चुका है इंटीग्रेशन, टोटल वर्क डन आ जाएगा। चलो निकाल के देख लेते हैं टोटल वर्क डन। तो वर्क डन डब्ल्यू, क्योंकि इंटीग्रेशन ऑफ डीएक्स एक्स होता है, integration of dw dw W होगा। अब यहां G capital M small M आया आपके पास में, आर से इंफिनिटी की हम बात करें, ये आ चुका है one upon x square d x. अब देखो फर्क क्या पड़ा, ये जो वर्क डन है G capital M small m x की power minus two d x, R से लेकर इंफिनिटी की हम बात करेंगे, इंटीग्रेशन एक्स की पावर एन डी एक्स को हम लिख सकते हैं एक्स की power n plus one upon n plus one. तो इंटीग्रेशन एक्स की power minus two d x को क्या लिखा जाएगा, एक्स की power minus two plus one upon minus two plus one. तो ये आ गया एक्स की power minus one upon minus one minus one upon x, ठीक है ना। तो अब ये आ जाता है आपके पास में work done capital G capital M small m, ये आ चुका है आपके पास में minus one upon x, R से इंफिनिटी। अब समझे, नेगेटिव साइन कॉमन निकाला, capital G capital M small m, R से infinity one upon x, R से इंफिनिटी। पहले कौन सी लिमिट रखी जाएगी? सर बोले पहले अपर लिमिट रखी जाएगी, बाद में कौन सी लिमिट? तो बाद में लोअर लिमिट रखी जाएगी। तो वर्क डन का एक्सप्रेशन आ गया minus capital G capital M one upon infinity minus one upon R. So one, ये आ गया capital G capital M small m upon R. तो मतलब ये मुझे वर्क करना पड़ेगा अगर मुझे उसे कहां से कहां प्रोजेक्ट करना है। अगर मुझे अर्थ सरफेस से उस जगह पे प्रोजेक्ट करना है जहां पर कोई ग्रेविटेशनल फील्ड ना हो, या कह लीजिए बाहर निकल जाए, तो जो भी मैं वर्क कर रहा हूं ये वर्क ही उसको कौन सी एनर्जी दे रहा है। अच्छा, मैं जो वर्क कर रहा हूं, फेंक रहा हूं, यही तो उसको मोशन में ला रहा है। तो जो मैं वर्क कर रहा हूं वो इसकी, उसको क्या प्रोवाइड कर रहा है? Kinetic energy. G capital M small m upon R, इससे आप ऐसा लिख पाएंगे half mass of object escape velocity of object. तो स्मॉल एम से स्मॉल एम कैंसिल हो गया, ये आ गया आपके पास में two capital G capital M upon R. अच्छा देखो बच्चों, इसको मैं एक बात ऐसे भी समझा सकता था, इस, इस क्वेश्चन को करने का या इस, इस, अ, पर्टिकुलर एस्केप VELOCITY के एक्सप्रेशन को निकालने का एक और तरीका है। वो तरीका है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करके। कंजर्वेशन ऑफ क्या अप्लाई करके? एनर्जी अप्लाई करके। देखिए हम ये बात जानते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड कौन सा फील्ड होता है, तो ग्रेविटेशनल फील्ड कंजर्वेटिव फील्ड होता है। कौन सा फील्ड होता है? कंजर्वेटिव फील्ड होता है। कंजर्वेटिव फील्ड में टोटल मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट रहती है। कंजर्वेटिव फील्ड में कौन सी एनर्जी कांस्टेंट रहती है? टोटल मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट रहती है। तो मैं क्या कर सकता हूं, तरीका दूसरा क्या, क्या है देखिएगा, मैं कर ऐसा सकता हूं कि भाई मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट यहां पर है, है ना, तो ए मतलब ऑन द सरफेस और बी मतलब beyond the that particular field चला जाएगा। और मान लो मैं तो ऐसा मानता हूं कि ऑब्जेक्ट जाता जाएगा, जाता जाएगा, जाता जाएगा, एक जगह ऐसी आएगी जाकर जहां पर कहीं पर जाकर रुकेगा, जहां पर कहीं जाकर रुकेगा। ठीक है, जब ऑब्जेक्ट रुकेगा ना तो फाइनल VELOCITY जीरो हो जाएगी। और जब ये ग्रेविटेशनल फील्ड से ही बाहर चला गया है, जब ये कहां से चला गया है? ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला गया है, तो पोटेंशियल एनर्जी की बात ही नहीं। सर क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों आपको पता है ना, potential energy is defined as negative work done by conservative force, positive work done external agent. Conservative force into जो भी डिस्प्लेसमेंट की हम बात करेंगे, है ना, उस पर डिपेंड करता है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। अच्छा, कंजर्वेटिव फोर्स ही नहीं रहेगा, if there will be no conservative force then change in potential energy will be zero. Potential energy में चेंज तो जीरो ही आना है, है ना। मतलब क्या हुआ, पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन ही नहीं होगी, पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन नहीं होगी, और फाइनली जाके वो किसी जगह पे रुकेगा, उस जगह पे मैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई कर रहा हूं। तो टोटल एनर्जी एट ए मतलब on the surface and total energy जहां पे जाकर वो रुकेगा, इनफाइनाइट पे पहुंच जाएगा, जहां पे वो रुक जाएगा, मैं उस पोजीशन को भी मान लेता हूं। तो हम इसे कह सकते हैं kinetic energy at A plus potential energy at A, kinetic energy at B plus potential energy at B. तो देखिए वहां तो पोटेंशियल एनर्जी भी डिफाइन नहीं कर सकते और फाइनली रुक जाएगा, अब ए पर kinetic energy half m V E square, और पोटेंशियल एनर्जी का formula two point mass system के लिए क्या होता है भाई, ये मान लीजिए मास m1 है, ये मास m2 है, ये r है, तो हम डेरिवेशन कर चुके हैं। Potential energy for two point mass system is defined as G M one M two upon R, G M one M two upon R. तो भाई ऑब्जेक्ट ये रहा, मास ये रहा, सेपरेशन ये रहा, तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूं G M one M two upon R. तो ठीक है, देखिए वापस यहां पर से क्या एक्सप्रेशन आता है, एस्केप VELOCITY का square G capital M small M upon R. तो small M small M cancel हो गया, एस्केप VELOCITY का आंसर आता है two G M upon R. तो ये आ गया एस्केप VELOCITY का आंसर। अच्छा एक बात आप यहां नोटिस कीजिएगा, एस्केप VELOCITY के इस एक्सप्रेशन में एक बात नोटिस कीजिएगा, यहां पर टू मतलब कांस्टेंट है, capital G, capital G universal gravitational constant है, टू कांस्टेंट है, capital G universal gravitational constant है। कैपिटल एम का मतलब क्या है, मास ऑफ प्लेनेट है। मास ऑफ क्या है, प्लेनेट है। प्लेनेट है मतलब क्या, अर्थ से थ्रो किया तो अर्थ है, मून से थ्रो किया होता था तो मून होता था। और आर क्या है, व्हाट इज आर, तो centre of that planet and object के बीच का डिस्टेंस है। Centre of that planet and object के बीच का डिस्टेंस है, ये ध्यान रखिएगा, कभी भूलिएगा मत। आइएगा थोड़ा और समझते हैं इस बात को हम। हमने एस्केप VELOCITY फिलहाल अभी अर्थ के लिए बात की, two G M upon R की हम बात करते हैं। For earth surface, for earth हम जानते हैं acceleration due to gravity G M upon R square दिया जाता है, तो जी एम को आप लिख सकते हैं G into R square. G M can be written G into R square. जैसे G M G into R square लिखा तो आप लिख पाएंगे two G into R square divide by आपके पास आर है, आर से आर कैंसिल हो गया, अंडर रूट आता है टू जी आर. एस्केप VELOCITY की वैल्यू टू, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट, आर की वैल्यू कितनी लिखते हैं आप, six four double zero kilometre. Kilometre को किसमें चेंज करेंगे, मीटर में। तो एस्केप VELOCITY का वैल्यू आ जाएगा आपके पास में two into nine point eight into six four double zero kilometre ten to the power three. Total solve करेंगे तो आपको मिलेगा eleven point two kilometre per second. मतलब अगर किसी ऑब्जेक्ट को eleven point two kilometre per second से थ्रो किया जाए तो वो ऑब्जेक्ट अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को पार करके ओवरकम कर जाएगा, बाहर चला जाएगा, वापस लौटकर कभी भी नहीं आएगा। ये बात आप समझिए कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट किया जाए तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को छोड़कर बाहर चला जाएगा, वापस लौटकर कभी भी नहीं आएगा। अब एस्केप VELOCITY आ गई। अब यहां पर एक बात नोटिस करना, मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं कि अगर आपने चींटी को उठा के थ्रो किया, चींटी को उठा के थ्रो किया और एक हाथी को थ्रो किया, दोनों को थ्रो किया कि चलो दोनों को हम ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर निकाल देंगे, क्या लगता है बच्चों कौन किसके लिए ज्यादा एनर्जी की या किसके लिए एस्केप VELOCITY ज्यादा होगी? मतलब एक चींटी की बात कर रहे हैं, छोटा सा ऑब्जेक्ट, और एक हाथी की बात कर रहे हैं, बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट।
तो दोनों के लिए एस्केप VELOCITY क्या आएगी? तो इंटरेस्टिंग फैक्ट है, दोनों के लिए एस्केप VELOCITY सेम आएगी, वो आएगी 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। क्या आएगी? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। क्योंकि देखो एस्केप VELOCITY कैपिटल एम पे डिपेंड करती है, मतलब मास ऑफ प्लेनेट पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? मास ऑफ प्लेनेट पे डिपेंड करती है। ये मास ऑफ ऑब्जेक्ट पे डिपेंड नहीं करती, ये मास ऑफ ऑब्जेक्ट पे डिपेंड नहीं करती। तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को थ्रो कीजिए, छोटा हो, बड़ा हो, मॉडरेट साइज का हो, सबके लिए एस्केप VELOCITY की वैल्यू सेम ही आती है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। Now escape velocity in term of density, देखो डेंसिटी ऑफ प्लेनेट हम जानते हैं mass per unit volume of planet, four by three pi R cube हम ऐसा लिख सकते हैं। तो मास आ सकता है आपके पास में rho four by three pi R cube. Now escape velocity को आप कैसे लिख पाएंगे? देखो two G M upon R cube, two G M upon R cube हम क्या लिख सकते हैं इसे? तो two G M upon R cube में G M upon R cube, तो G upon R, R cube लिख दीजिए, मास की वैल्यू लिख दीजिए rho into four by three pi R cube, R square लिख सकते हैं आप। एक मिनट रुकिएगा, आर क्यूब आएगा यहां पर और यहां जी आर स्क्वायर आएगा, ठीक है, तो उल्टा नहीं करना है। तो क्या हो गया, अब आर स्क्वायर से एक ये पूरा कैंसिलेशन हो गया। अब फोर है ना, फोर मतलब टू हम बाहर निकाल लेते हैं, two G rho pi upon three into R, ये आंसर आता है एस्केप VELOCITY का डेंसिटी के टर्म में। वापस चेक कर लीजिए, टू तो कांस्टेंट ये two G G rho rho pi pi R square R cube, तो ये कैंसिलेशन हुआ, आर आया, डिवाइड बाय थ्री, तो एस्केप VELOCITY आ गया two under root two G rho pi R upon three. या एस्केप VELOCITY को आप चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं eight zero pi R upon three, ये आ चुका आपके पास में एस्केप VELOCITY का answer in term of density. Escape velocity का एक और रिलेशन ऑर्बिटल VELOCITY से भी दिया जाता है, वो भी कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है कि भाई एस्केप VELOCITY आपके पास गिवन है, ऑर्बिटल VELOCITY आपके पास गिवन है, दोनों में क्या रिलेशन होता है। तो देखिए एस्केप VELOCITY और ऑर्बिटल VELOCITY, ऑल्दो अगर आपने ऑर्बिटल VELOCITY टॉपिक अभी पढ़ा नहीं है तो टॉपिक पढ़ने के बाद ही आपको बात समझ में और बेहतर तरीके से आएगी। फिर भी एस्केप VELOCITY का एक्सप्रेशन होता है टू जी एम अपॉन are और ऑर्बिटल VELOCITY का या क्रिटिकल VELOCITY का एक्सप्रेशन होता है जी एम अपॉन आर। तो आप देख सकते हैं एस्केप VELOCITY का सीधा संबंध आ जाएगा two root two times of orbital velocity. कभी-कभी पूछा जाता है कितने टाइम ज्यादा होती है एस्केप VELOCITY ऑर्बिटल VELOCITY से, तो root two times. Escape velocity orbital velocity root two है ना, तो कितना परसेंटेज कितना ज्यादा होती है अगर ये पूछ लिया जाए तो कैसे निकालोगे?
माइनस वन दोनों तरफ कर दीजिए, रूट टू माइनस वन, तो escape velocity minus orbital velocity upon orbital velocity, ये 1.414 माइनस वन इंटू हंड्रेड कर दें तो आप इसे बोलेंगे परसेंटेज कितना ज्यादा होता है, तो परसेंटेज कितना ज्यादा होता है तो ये होता है 0.414, 0.414 मल्टीप्लाई बाय 100, तो आंसर आता है 41.4%। तो 41.4% एस्केप VELOCITY ज्यादा होती है। अब एस्केप VELOCITY के कुछ और भी प्रॉपर रिलेशंस हैं जिनको चलते हैं हम स्क्रीन पर और समझते हैं कि और कौन-कौन से छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हमें कवर करने के। देखिए स्टूडेंट, हमने एस्केप VELOCITY समझा बोर्ड पर, इस रिलेशन को देखा, <coughs> इस रिलेशन के बाद एस्केप VELOCITY का आर के टर्म में एक्सप्रेशन देखा, फिर डेंसिटी के टर्म में हमने इस एक्सप्रेशन को देखा। यहां पर हम ये पढ़ चुके हैं कि मास पे डिपेंड नहीं करती और डायरेक्शन ऑफ प्रोजेक्शन पे भी डिपेंड नहीं करती। कहां से हम इसे रेफरेंस ले रहे हैं उस पर डिपेंड करेगा। क्यों करेगा, उसका रेफरेंस का कारण बता चुका हूं। हमने अर्थ सरफेस से इंफिनिटी तक का वर्क निकाला था, तो आर बदल दोगे तो आंसर बदलेगा। आपके पास में ये वैल्यू 11.2 किलोमीटर पर सेकंड आती है। देखो एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है पहले भी और अब बता रहा हूं मैं आप लोगों को। ऐसा पूछा गया था कि अर्थ पे एटमॉस्फेयर पाया जाता है लेकिन मून पे एटमॉस्फेयर नहीं पाया जाता है, ऐसा क्या कारण लगता है? तो भाई एटमॉस्फेयर का मतलब गैस मॉलिक्यूल। अब गैस मॉलिक्यूल जब होते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, तो उनकी कोई ना कोई स्पीड होती है, मोशन करते हैं। तो गैस मॉलिक्यूल के मोशन की स्पीड, जिसे हम आरएमएस स्पीड बताते हैं, कौन सी स्पीड बोलते हैं? आरएस, आरएमएस स्पीड। सोचो आरएमएस स्पीड मान के चलो कि एस्केप VELOCITY होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड अर्थ पर, और सोचिए उन मॉलिक्यूल की स्पीड अगर होती है 13 किलोमीटर पर सेकंड, भाई हमारी रिक्वायरमेंट है कि 11.2 किलोमीटर पर सेकंड मिल गया तो वो एस्केप कर जाने वाला है। समझिए इस बात को कि ऑक्सीजन गैस मॉलिक्यूल या अदर गैस मॉलिक्यूल जो अर्थ पर एग्जिस्ट करते हैं उनका एस्केप या उनका आरएमएस स्पीड अगर 13 किलोमीटर पर सेकंड होता तो बोलो क्या होता? सर बोले 11 पे तो एस्केप कर जाता है 11.2 पे, तो 13 पे तो करना ही करना है डेफिनेटली। तो होता ऐसा है, अर्थ पर आरएमएस स्पीड जो होती है वो एस्केप VELOCITY से कम होती है, इसलिए अर्थ पर ही रहते हैं। देखिए, a planet will have atmosphere if the velocity of molecule in its atmosphere is lesser than the escape velocity. That is why that the earth has atmosphere, जिसकी क्योंकि एस्केप जो गैस मॉलिक्यूल की एस्केप VELOCITY है वो बड़ी है और आरएमएस VELOCITY छोटी है। जबकि मून पर क्या होता है, मून पर एटमॉस्फेयर नहीं पाया जाता, उसका कारण ऐसा होता है कि वहां पर आरएमएस स्पीड की वैल्यू एस्केप VELOCITY से ज्यादा निकलती है, इसलिए वहां पर चले जाते हैं, माइग्रेट हो जाते हैं। ये देखिए कुछ केसेस ऐसे आएंगे, मान लीजिए हमने किसी ऑब्जेक्ट को एस्केप VELOCITY से लेस VELOCITY पे प्रोजेक्ट किया तो वो क्या, क्या होगा उसका? तो सिंपल सी बात है, एक प्लास्टिक की बॉल को या, अ, रबड़ की बॉल को या लेदर की बॉल को थ्रो करते हैं तो क्या होता है? क्या उसे आप eleven to, 11.2 kilometre पर सेकंड से थ्रो करते हैं क्या? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। निश्चित आपने जवाब दिया होगा सर नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो फिर आप ही बताइए कि जब 11.2 किलोमीटर पर सेकंड पे आप थ्रो नहीं करते हैं तो होता क्या है? बोले कुछ नहीं, वो ऊपर हाइट पे जाता है, जाके नीचे गिर जाता है। बिल्कुल वही बात बोल रहा हूं मैं आपको। तो क्वेश्चन ये आता है कि कितनी मैक्सिमम हाइट अटेन करेगा, ये आपको निकाल के बताना है। और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। When you will refer the different types of books, uh, all type of books what you are referring for your target of JEE mains and NEET examination, you will find this concept and this, uh, question involve everywhere. तो ये, ये चल के हम आप और हम बोर्ड पर डिस्कस करेंगे, हाइट निकालेंगे और एक, एक और कंसेप्ट और हम निकाल के देखेंगे कि भाई ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को हमने क्या किया, एस्केप VELOCITY थी 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, पर आपने थ्रो कर दिया 14 किलोमीटर पर सेकंड से, मतलब greater than the escape VELOCITY, तब उस केस में क्या रिलेशन आएगा? तब उस केस में इंटर, इंटर स्टेलर स्पेस के अंदर जब वो मोशन करेगा तो उसकी VELOCITY के रिलेशन किस तरह से निकाले जाएंगे, आपको ये बताना है और ये देखना है। तो चलिए बोर्ड पे चलते हैं, इन बातों को समझते हैं, ठीक है ना, और फाइनली वापस से एक बार आएंगे स्क्रीन पर और समझेंगे कंक्लूजन और आगे के न्यूमेरिकल। यहां पर क्या बात है, हमने ऑब्जेक्ट को अर्थ सरफेस, ये रहा आर, यहां से प्रोजेक्ट किया एम मास के ऑब्जेक्ट को, ये गया किसी पॉइंट पर, मान लीजिए मैं इसे ए पॉइंट कह रहा हूं, बी पॉइंट पर जाकर फाइनली रुक गया, रुक गया मतलब स्टॉप हो गया। अब जब ये स्टॉप हुआ, बराबर है, तो मैक्सिमम हाइट पे पहुंचा। तो हमें बताना है कि ये कितनी मैक्सिमम हाइट पे पहुंचेगा। तो देखो सिंपल सी बात है, ये आर यहां से यहां तक सेंट, यहां से यहां तक का डिस्टेंस देखो कितना है शुरुआत में आर, बाद में कितना डिस्टेंस हो गया R plus H. Gravitational field एक कंजर्वेटिव फील्ड होता है। ग्रेविटेशनल फील्ड एक कौन सा फील्ड होता है? कंजर्वेटिव फील्ड होता है। और कंजर्वेटिव फील्ड में टोटल मैकेनिकल एनर्जी इनिशियली और टोटल मैकेनिकल एनर्जी फाइनली जो होगी वो कांस्टेंट होती है या सेम होती है, हम कह सकते हैं। देखो पहले भी सिखा चुका हूं कि M1 और M2 दो मास हो जिनके बीच का सेपरेशन आ रहा हो तो उनके बीच में पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन दिया जाता है G M one M two upon R, ठीक है। तो हमने पहले यहां से थ्रो किया, ठीक है, तो हाफ एम वी स्क्वायर या ए से थ्रो किया। शुरुआत में पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी? तो शुरुआत में पोटेंशियल एनर्जी थी minus G M one M two centre, इन दोनों के सेंटर का डिस्टेंस देखो अपॉन are. अब मैक्सिमम हाइट पर पहुंचा तो फाइनली बी पर कितनी एनर्जी हो गई, काइनेटिक एनर्जी एट बी। तो काइनेटिक एनर्जी एट बी जब भाई मैक्सिमम हाइट पे पहुंच रहा है तो जीरो हो जाएगी, मास तो चेंज नहीं होगा लेकिन स्पीड जीरो हो जाएगी। अब बात करें हम total potential energy top most position पर, minus G capital M small M, देखो यहां से यहां तक का डिस्टेंस, ये आर ये एच, तो टोटल कितना आ गया? बोले सर आर प्लस एच आ गया, बहुत बढ़िया बात। तो हाफ एम V A square minus G capital M small m upon R, ये आ चुका है minus G capital M small m upon R plus H. हर जगह से small m cancel, V A square divided by two, V जो VELOCITY ऑफ प्रोजेक्शन की हम बात कर रहे हैं, जी एम अपॉन आर, ठीक है, equal to minus G M upon R plus H, इसे ऐसा लिखा जा सकता है। मुझे एच की वैल्यू निकालना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं निकालना है। तो हम इसे ऐसा भी लिख सकते हैं V A square minus two G M upon two R V G M. जाने दीजिए इसको, हम ऐसा नहीं लिखते, हम क्या करते हैं टू का मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं हर जगह पर। Two V A square upon two minus two G M upon R और minus two G M upon R plus H, ऐसा हम मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं। इसका फर्क देखो क्या पड़ेगा, ये हो जाएगा वी स्क्वायर, ये हो जाएगा minus two G M upon R minus two G M upon R plus H, इसे ऐसा लिखा जा सकता है। तो चलिए आगे समझते हैं। और देखिए स्टूडेंट, यहां पर V A square minus two G M upon minus two G M upon R plus H, हमें यहां से एच निकालना है। एच निकालने का तरीका, अगर एच चाहिए तो एच का टर्म एक तरफ होना चाहिए, मतलब ये नेगेटिव है तो नेगेटिव को मैं इधर ले जाता हूं, पॉजिटिव बना देता हूं। ये हो जाएगा two G M upon R plus H. Now two G M upon R plus H को आगे क्या लिख सकते हो आप, आगे लिख पाओगे, अ, two G M upon R minus V A square, ऐसा लिख सकते हैं ना हम। इसको इधर ले चले गए, इसको इधर ले गए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। अब हमें चाहिए R plus H, we have requirement of R plus H, तो two G M upon whole term को मैं क्या करता हूं, नीचे ले चला जाता हूं, two G M upon R minus V A square, ऐसा मैं लिख सकता हूं, ये आ गया आर प्लस एच। अब इसे आप लिख देते हैं टू जी एम, अब क्या लिख पाएंगे, two G M upon R minus V A square minus R equal to H. अब आर बाय वन, तो देखिए क्या फर्क पड़ेगा, two G M, minus R total term क्या आएगा, two G M upon R minus V A square divide by कितना, two G M upon R minus V A square, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। इसे आज एच आ गया। अब इसका फर्क देखिएगा, हम एस्केप VELOCITY का फॉर्मूला भी देख चुके हैं, एस्केप VELOCITY क्या होता है, आइए एस्केप VELOCITY देख लीजिए क्या होता है। ये था under root two G M upon R, तो भाई दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two G M upon R. अब दोनों तरफ स्क्वायर किया, ये two G M upon R हुआ, इसका फर्क देखो क्या पड़ने वाला है, what will the effect. H की वैल्यू यहां लिख दीजिए, टू जी एम यहां था, अंदर आर गया तो आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, minus two G M minus minus plus R V A square. और यहां देखिएगा two G M upon R को क्या लिखा जा सकता है, तो two G M upon R को लिखा जा सकता है V square minus V A square plus two G M minus two G M cancel, तो हाइट आर V A square minus V A square upon V square minus V A square, ये हाइट निकल कर आती है। तो हमने इस तरह से हाइट को किसके टर्म में निकाला? देखो आर के टर्म में निकाला। वी ए वो VELOCITY हो गई जिससे हमने इसे प्रोजेक्ट किया है, वो VELOCITY हो गई जिससे हमने इसे प्रोजेक्ट किया है, बराबर है। अब मान लीजिए किसी ने क्वेश्चन ऐसा दिया होता आपको कि आप जवाब दीजिएगा कि अगर किसी ऑब्जेक्ट का स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन जिससे हम थ्रो कर रहे हैं वो 8.2 किलोमीटर पर सेकंड होता, ESCAPE VELOCITY 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होती, तो बताओ मैक्सिमम हाइट कितने निकलेगी? तो आप सिंपली क्या करते हैं, आर लिखते, वी ए स्क्वायर मतलब 8.2 का square, V square minus V A square मतलब क्या, 8.2 11.2 स्क्वायर माइनस 8.2 स्क्वायर यहां पर लिखा जाता था। तो इस तरह से आंसर निकाला जा सकता है। अब यहां पर एक क्वेश्चन और फ्रेम किया जाता है कि भाई अगर हो सकता है किसी ऑब्जेक्ट को हमने क्या थ्रो किया, अगर ऑब्जेक्ट का speed of projection ESCAPE VELOCITY से ज्यादा हो, मतलब मान लो आपने 14 किलोमीटर पर सेकंड से थ्रो किया और ESCAPE VELOCITY अर्थ के लिए होती है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड से, तो क्या होगा सर? तो होगा ऐसा कि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाएगा। अच्छा, बाहर जाते जाते तो मोशन करेगा ही करेगा। जैसे कि मान लीजिए बिल्कुल वैसी बात हो गई कि यहां से थ्रो किया, ये अर्थ का ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस था जहां तक इसे एस्केप होने के लिए एनर्जी देनी पड़ी। इसके बाद यहां, इसके बाद अर्थ का जो इन्फ्लुएंस है या ग्रेविटेशनल फील्ड है, या कह लीजिए अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड को छोड़कर बाहर चला गया, एस्केप हो गया। अब एस्केप होने के बाद में ए से थ्रो किया, मान लो किसी पॉइंट बी पर पहुंच गया, तो एस्केप के समय कुछ VELOCITY होगी। और जब ये नो ग्रेविटेशनल फील्ड की हम बात कर रहे हैं, no gravitational field of earth, मैं फिर कह रहा हूं no gravitational field of earth, तो भाई किसी पॉइंट बी पर हमें VELOCITY we भी निकालनी कि VELOCITY कितनी होगी जबकि ग्रेविटेशनल फील्ड एग्जिस्ट नहीं करता। तो देखिए हम ये बात जानते हैं कि जब वहां पर, वहां पर अगर हम एक अजम्पशन लेते हैं कि एनर्जी लॉस नहीं हो रहा है, उस केस में हमने जब थ्रो किया तो total energy at A, total mechanical energy at A and total mechanical energy at B equate की जा सकती है। भाई ए पर क्या था, kinetic energy half M V A square, potential energy G M one M two upon R, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी होती है G M one M two upon R, ठीक है। बी पर काइनेटिक एनर्जी कितनी sir, half M V B square, और पोटेंशियल एनर्जी कितनी, जीरो। सर जीरो क्यों आई पोटेंशियल एनर्जी, क्या कारण है सर? भाई अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड है ही नहीं। अब जब नो ग्रेविटेशनल फील्ड है तो change in potential energy equal to negative work done by conservative force. भाई जब फील्ड ही नहीं है तो वर्क क्या होगा, वर्क जीरो होगा, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, जीरो होगा। ये जीरो हुआ तो हर जगह से क्या फर्क पड़ेगा, तो हर जगह से फर्क पड़ेगा M V square upon two minus capital G capital M small M upon R half small M V B square. हर जगह से स्मॉल एम हम कैंसिल कर रहे हैं तो ये आ जाएगा V A square upon two minus G M upon R equal to V B square upon two हम कह सकते हैं। तो अब इससे टू मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ गया V A square minus two G M upon R, ये आ चुका है आपके पास में वी बी स्क्वायर। ठीक है, अब अभी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया कि एस्केप VELOCITY का वैल्यू क्या दिया जाता है, तो दिया जाता है two G M upon R. चलिए इसका स्क्वायर कर दीजिए तो ये आएगा two G M upon R. ठीक है, तो V A square minus V square equal to V B square आया। ठीक है, तो वी बी कितना आ जाएगा आपके पास में, तो वी बी की वैल्यू आ जाएगी under root V A square minus V square. मतलब अगर एस्केप VELOCITY से ज्यादा VELOCITY पे थ्रो किया जाए तब कहीं पर VELOCITY कहां पर होगी, जब ग्रेविटेशनल फील्ड को लीव कर देगा, बाहर निकल जाएगा, तब ये VELOCITY इसके पास एग्जिस्ट करेगी। देखिए स्टूडेंट, हमने अभी सीखा कि मैक्सिमम हाइट कैसे निकाली जाती है। एक छोटा सा पॉइंट और सीखिएगा। कभी-कभी क्या होता है, एस्केप VELOCITY की वैल्यू आपने और हमने निकाली, न्यूमेरिकल डेटा कितना निकल कर आया, तो आपने कहा न्यूमेरिकल डेटा सर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड निकल कर आया। सोचिएगा अगर ये न्यूमेरिकल डेटा 3 into ten to the power eight metre पर सेकंड आ जाता था, अगर मान लीजिए न्यूमेरिकल डेटा 3 into ten to the power eight metre पर सेकंड आ जाता था, इसका मतलब क्या होता था सर? बोले इसका सीधा मतलब एक ही होता था सर कि 3 into ten to the power eight metre पर सेकंड का मतलब हो गया स्पीड ऑफ लाइट। क्या हो गया सर? स्पीड ऑफ लाइट। मतलब object light of speed of light से ट्रेवल कर रहा है, बराबर है। और जब ऑब्जेक्ट स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल कर रहा है, या ये कह लीजिए उसकी एस्केप VELOCITY स्पीड ऑफ लाइट के इक्वल है, ये कह लीजिए ऑब्जेक्ट की VELOCITY उस स्पीड ऑफ लाइट के इक्वल है, एस्केप VELOCITY, मतलब जब तक आप 3 into ten to the power eight metre पर सेकंड से थ्रो नहीं करोगे ना, तब तक वो बाहर नहीं जाएगा। इतना फास्ट या इतना ज्यादा एस्केप VELOCITY, उस केस में तो लाइट भी एस्केप नहीं कर सकता, उस केस में तो लाइट भी एस्केप नहीं कर सकता। इसलिए ऐसे बॉडीज को कौन सी बॉडीज नाम दिया जाता है, इन बॉडीज को ब्लैक होल्स कहा जाता है। और देखिए यहां पर एस्केप VELOCITY के एक्सप्रेशन में नोटिस कीजिएगा बच्चों, एस्केप VELOCITY के एक्सप्रेशन में नोटिस कीजिएगा ये बात, नोटिस ये कीजिएगा v equal to under root two G M upon R था, ठीक है ना। तो आप यहां नोटिस करो, यहां आपके पास में क्या गिवन है, r equal to two G M upon C square, है ना। तो यहां v के प्लेस पे c ले लिया, स्पीड ऑफ लाइट, तो c की वैल्यू यहां से निकाली जा सकती है। अब देखिए एक क्वेश्चन है आपके सामने, for a satellite escape velocity is 11 kilometre per second, if the satellite is launch at an angle with vertical the escape velocity will be. तो देखो पहले ही हम लोगों ने कहा था कि सैटेलाइट का या एस्केप VELOCITY ऑफ ऑब्जेक्ट ना तो मास पे डिपेंड करता है ना ही एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे डिपेंड करता है। एस्केप VELOCITY ऑफ ऑब्जेक्ट ना तो मास पे डिपेंड करता है ना ही एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे डिपेंड करता है। इसलिए जो पहले 11 किलोमीटर पर सेकंड था बाद में भी ये 11 किलोमीटर पर सेकंड ही होने वाला है। आप चेक कर सकते हो, ये मेडिकल एग्जाम में भी आ चुका है, फिर से रिपीट हुआ है और जेईई मेंस में भी पूछा गया है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने का इंपॉर्टेंस समझ में आ रहा होगा, कई बार क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं।
अब देखिए क्वेश्चन क्या बोला गया है, the escape velocity from the earth is about eleven eleven kilometre per second, ठीक है। The escape velocity for the planet having twice the radius and the same as the mean density of the earth, मतलब रेडियस और डेंसिटी के टर्म में बात कर रहा है ये। तो अब देखो रेडियस और डेंसिटी का एक्सप्रेशन अभी आपके सामने मैंने निकाला था, वो एक्सप्रेशन ये था कि escape velocity equal to R under root eight by three pi g rho. मतलब एस्केप velocity जो है ना, कुल मिला के बात की जाए तो एस्केप velocity दो बातों पर डिपेंड कर रही है, एक तो आर पे डिपेंड कर रही है और आर के साथ साथ रो पे डिपेंड कर रही है। थोड़ा ध्यान रखिएगा, आर पर और रो पर डिपेंड कर रही है। तो चलें बोर्ड पर और सीखें किस तरह से इसका आंसर निकाला जाएगा। देखिए स्टूडेंट यहां पर क्या बोला गया है, यहां बोला है अर्थ है, अर्थ का डेंसिटी रो है, रेडियस आर है। कोई अदर प्लैनेट है जिसका रेडियस डबल कर दें लेकिन डेंसिटी वो रहने दें, तो क्या फर्क पड़ेगा एस्केप velocity में? तो देखो यहां पे क्या चेंज नहीं हो रहा है, तो रो चेंज नहीं हो रहा है, रो चेंज नहीं हो रहा है, तो रो चेंज नहीं हो रहा है मतलब एटम चेंज नहीं हो रहा है। तो सिंपली एस्केप velocity पहले केस में जो होगी या आर वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हम कह सकते हैं। तो escape velocity in second case, escape velocity in first case constant R two upon R one, ठीक है ना, कांस्टेंट के। तो सीधी बात है कि escape velocity in second case, escape velocity in first case equal to two by one, क्योंकि two R divide by R, तो डबल हो जाएगी एस्केप velocity. तो 11 किलोमीटर पर सेकंड अगर बोल रखा है मान लो, तो 11 किलोमीटर पर सेकंड का डबल जस्ट जो होगा आपके पास में, एक बार फिर पढ़ लेते हैं हम question for the satellite escape velocity is 11 kilometre per second. अब आपको हाँ बोला गया है तो ठीक है, ये सब कुछ डेटा वही गिवन है, तो 11 मल्टीप्लाई बाय 2 आपके पास में कितना आ जाएगा किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से, तो escape velocity will be 22 kilometre per second, this will be 22 kilometre per second. ठीक है स्टूडेंट, अब हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है। एक प्रोजेक्टाइल है जिसको हमने प्रोजेक्ट किया है, अर्थ सरफेस से प्रोजेक्ट किया है, किस velocity से प्रोजेक्ट किया है, तो केवी, केवी मतलब क्या, एस्केप velocity में के मल्टीप्लिकेशन फैक्टर, और के लेस देन 1 है, के लेस देन 1 है मतलब 11.2 किलोमीटर पर सेकंड से लेस होगा। भाई कहने का मतलब के ले लो 0.5 ऐसा समझो, और वी ले लो 11, तो 11 मल्टीप्लाई बाय 0.5, 11 मल्टीप्लाई बाय 0.5 लेस देन 11। तो आपको बताना है कि भाई जब ये कितनी मैक्सिमम हाइट पे जाएगा, है ना, ये आपको निकाल के बताना है। और कहां से, from the centre of earth, from the centre of earth. तो देखो अभी आपने और हमने इस तरह का कंसेप्ट सॉल्व करके ये एच की वैल्यू निकालना सीखी बच्चों, और एच की वैल्यू आप और हम सीख चुके हैं। एच इज गिवन एज, कैसे निकाला जाता है, आर ब्रैकेट में under root V square minus V square minus V square, ये मैं बता चुका हूं आपको। अब इसकी मदद से हम यहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन वर्कआउट करेंगे। तो चलें बोर्ड पर और सीखें किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। देखिए यहां पर क्या कहा गया है, यहां पर ऐसा बोला है कि भाई सेंटर ऑफ अर्थ ये रहा, यहां से प्रोजेक्ट किया ए स्पीड से, ए स्पीड कितना है, के टाइम्स ऑफ एस्केप velocity है। जैसे ही गया ऊपर या गया, जाते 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 मैक्सिमम हाइट पहुंचा, फाइनली जाके रुक गया। अब जब ये फाइनली जाके रुक गया मतलब मैक्सिमम हाइट पे पहुंचा, तो ये रहा आर, ये रहा एच, तो आपको स्मॉल आर निकालना है, small R equal to R plus H. देखो अभी मैंने डिस्कस किया था कि एस्केप velocity से कम VELOCITY पे थ्रो करने पर जो हाइट निकाली जाती है वो R V A square minus V square minus V square आती है। वी की वैल्यू के वी है, तो आर के वी स्क्वायर मतलब K square V square divide by V square minus K V square. यहां से आर कॉमन निकला, आर नहीं निकलेगा, K square V square, V square हर जगह से कॉमन निकला, तो एच की वैल्यू आ गई K square R divide by one minus K square. अब हमें स्मॉल are की वैल्यू निकालना है, तो हमें स्मॉल are निकालना है मतलब कैपिटल आर प्लस एच निकालना है, तो ये रहा कैपिटल आर और ये एच की वैल्यू, तो R K square divide by one minus K square, R common निकला one divide by one plus K square divide by one minus K square, तो के स्क्वायर के स्क्वायर कैंसिल, तो आर इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास में, आर इक्वल टू आ जाएगा one divide by one minus K square, तो R divide by one minus K square इसका आंसर निकल कर आता है। This will be the answer. Student यहां पर क्वेश्चन क्या बोला गया, रेडियस ऑफ अर्थ को रिड्यूस किया गया फोर परसेंट से और मीन डेंसिटी सेम रहने दी है, तो एस्केप VELOCITY पर सर पूछ रहा है। वापस देखो इस वाले क्वेश्चन, अ, कंसेप्ट पे आओ भाई, एस्केप VELOCITY आर और रो, अरे भाई जब रो सेम है, देखो फोर एट बाय थ्री, समझना एट बाय थ्री ये तो कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है और उसने रो भी कांस्टेंट रख दिया, तो भाई सिंपली एस्केप VELOCITY रेडियस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई, इसका मतलब क्या, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई इसका मीनिंग हुआ अगर फोर परसेंट से बढ़ाओगे, फोर परसेंट से बढ़ाओगे तो फोर परसेंट से बढ़ेगी, और फोर परसेंट से कम करोगे तो फोर परसेंट से कम होगी, तो आंसर रिड्यूसेस बाय फोर परसेंट होगा। उसके बाद एक क्वेश्चन देखो, दो क्वेश्चन हम साथ में करेंगे बोर्ड पर, ये दोनों क्वेश्चन हम बोर्ड पर साथ में करेंगे। रॉकेट है जिसका मास एम है, जिसको लॉन्च किया गया है, इनिशियल स्पीड we है और रेडियस आर है, maximum height attained by the rocket निकालना है आपको, maximum height attained by the rocket आपको यहां पर निकाल के जवाब देना है। कैसे निकाला जाएगा, तो देखिए यहां पर वापस से इसी फॉर्मेट को यूज कर सकते हो आप। किस फॉर्मेट को यूज कर सकते हो, नोटिस करो, हमने ये कहा एच इक्वल टू कितना होता है, तो वो होता है आर, है ना, V square upon V square minus, escape velocity square minus V square. इसी फॉर्मेट को यूज करके या इसी क्वेश्चन को फॉर्मूले को यूज करके मैं आपके सामने आंसर निकालूंगा बोर्ड पर चल के। और ये वाला क्वेश्चन भी हम साथ में सॉल्व करेंगे कि एक बॉडी जिसका मास एम है, शुरुआत में फोर आर डिस्टेंस पर है अर्थ सरफेस से, अर्थ सरफेस से। अब आपको कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी जिससे कि ये एस्केप कर जाए, मतलब इस बार क्या कर रखा है, अर्थ सरफेस पे नहीं रखा है, अर्थ सरफेस से किसी एच हाइट पे रखा हुआ है, तो कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी। तो हम ऐसे केस में क्या कर सकते हैं, पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन जानते हैं ना, तो पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन पहले निकाल चुके हैं हम, M G H upon one plus H upon R, उतने अमाउंट ऑफ एनर्जी की मदद से हम वो एस्केप VELOCITY का आंसर निकालेंगे। तो चलें बोर्ड पर सीखें दोनों तीनों क्वेश्चन। देखिए बच्चों यहां पर क्या बोला गया, यहां बोला गया था कि यहां से प्रोजेक्ट करना है, मैक्सिमम हाइट कितनी होगी, और चार ऑप्शन हमने देखे थे, तो ये, ये बात हम डिस्कस कर चुके हैं। एच इक्वल टू होगा R V A square divide by V square minus V A square. Escape velocity होती है under root two G M upon R, जिसे रूट टू जी आर भी लिखा जाता है, तो एस्केप VELOCITY इक्वल टू लिखा जा सकता है टू जी आर.
आर, अब हमें जो ए पर प्रोजेक्शन VELOCITY दे रखी है वो वी दे रखी है, तो मैंने लिख दिया R V square divide by V square minus V square. अब हमें क्या करना है, हमें चार ऑप्शन को ऑब्जर्व करना है, उसके बेसिस पे ये, अ, इस तरह से मॉडिफाई करना है। तो वी स्क्वायर से वी स्क्वायर को डिवाइड कर दिया हर जगह पे, तो V square upon V square आ गया, और एस्केप VELOCITY का स्क्वायर क्या है, तो वो है टू जी आर, तो two G R divide by V square minus one आ जाता है आपके पास में। ठीक है, अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या था। अब उसने ऐसा बोला है कि ऑब्जेक्ट पहले से ही कहीं फोर आर ई डिस्टेंस पर है अर्थ सरफेस से, अब इसको अगर एस्केप करवाना है तो कितनी एनर्जी लगेगी। तो भाई एस्केप करवाने के लिए देखो, हाँ आप और हम ये पहले पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन निकाल चुके हैं कि एच हाइट पर पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला जो होता है change in potential energy M G H one plus H upon R होता है, है ना, ये फॉर्मूला हम पहले भी निकाल चुके हैं। अब change in potential energy negative work done by conservative, positive work done by external agent. अब हम मैं लिख देता हूं चेंज नेगेटिव टर्म में एक्सप्रेस कर रहा हूं मान लीजिए, या ये कह लेते हैं चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आपके पास में लिखा हुआ है, समझिए। अब एच की वैल्यू कितनी लिख दी, फोर आर ई। अब एच की वैल्यू फोर आर ई लिख दी आपने, ठीक है ना, तो एच की वैल्यू फोर आर ई लिखने पर क्या होगा, four R E M G four R E divide by one plus four R E upon R E, तो इससे कैंसिलेशन होता है। तो ये वो अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है जिसे हमें देना पड़ेगा, तब जाके क्या होगा, object escape from the surface हो जाएगा।
PUROHIT ACADEMY main branch, Prabhat Chowk, M J college road, Lokmanya हॉस्पिटलच्या बाजूला, jalgaon आणि पांडे क्लासेसजवळ, बंधन बँकेशेजारी, ट्रॅफिक गार्डनच्या समोर, jalgaon.